मेरा नाम मीरा है। मेरे भैया हर रोज़ जब काम से वापस आते तो खाना खाने के बाद भाभी से कहते कि तैयार हो जाओ। भाभी जैसे ही भैया के मुंह से ये बात सुनती तो ना जाने क्यों लेकिन उनके चेहरे पर शिकन आ जाती और वो बहुत चिंता में पड़ जाती। ऐसा लगता कि जैसे वो भैया के साथ जाना तो नहीं चाहती, लेकिन भैया के कहने की वजह से वो तैयार होने चली जाती थी। उसके बाद दोनों लोग तैयार होकर कहीं जाते थे। मेरी माँ भैया से पूछती कि तुम बहू को लेकर कहाँ पर जाते हो, तो भैया रोज माँ से एक ही बात कहते कि बगल वाले गांव में एक बहुत बड़े सिद्ध बाबा आए हुए हैं और उन्होंने मुझसे कहा है कि अगर मैं कुछ महीनों तक लगातार अपनी पत्नी के साथ उनके यहाँ पर आकर उनकी बताई हुई साधना करूँगा तो मेरी नौकरी में दिन रात खूब तरक्की होती जाएगी। लेकिन अजीब बात ये थी कि भाभी जब भी लौटती तो उनसे चला भी नहीं जाता और वो बहुत थकी होती। भाभी की हालत देख मुझे दाल में कुछ काला लगा और मैंने फैसला कर लिया था कि मैं देख कर ही रहूंगी कि भला ऐसी कौन सी जगह है जहां पर ऐसे सिद्ध बाबा आए हुए हैं। एक दिन मैं यही सब जानने के लिए अपने भैया के पीछे पीछे गई तो मैंने जो कुछ देखा मेरी रूह कांप गई, क्योंकि वहां पर तो भाभी के साथ मैं भैया के साथ खाना खाने बैठ गई थी। भैया ने खाते हुए ही भाभी से कहा, पायल जल्दी से तैयार हो जाओ। ये सुनते ही माँ के माथे पर बल पड़ गए थे। भाभी जो बैठी हुई रोटियां सेक रही थी, एकदम से उनके हाथ से चिमटा छूट गया और वो सवालिया नज़रों से भैया की तरफ देखने लगी। लेकिन फिर भैया ने उनसे न जाने आंखों ही आंखों में क्या कहा कि भाभी ने फिर तुरंत ही जल्दी जल्दी बाकी की रोटियां सेक कर निपटाईं और अपने हाथ धोकर कमरे में तैयार होने के लिए चली गई। माँ बिस्तर पर बैठी हुई थी। वो कहने लगी, बेटा आदर्श, ये तुम रोज रोज अपनी पत्नी को कहाँ लेकर जाते हो? आदर्श भैया ने बड़ी ही लापरवाही से माँ से कहा, कहीं भी तो नहीं, बस यहीं पास में ऐसे ही किसी काम से जा रहा हूँ। वैसे भी हमारे गांव में कोई घूमने जैसी जगह तो है नहीं। तो माँ ने थोड़ी सी सख्ती दिखाते हुए भैया से पूछा कि तुम मुझे साफ साफ बताते हो या फिर मैं अपना तरीका अपनाऊं? इस पर भैया थोड़ा सा सहम गए और कहने लगे कि वो दरअसल बगल वाले गांव में एक बहुत बड़े सिद्ध बाबा आए हुए हैं। वो उस गांव के जंगल वाले इलाके में कुटिया डालकर साधना करते हैं। मैं उनके पास ही जा रहा हूँ, क्योंकि सुना है कि उनके पास बहुत शक्तियाँ हैं और जिस किसी को भी उनका आशीर्वाद मिल जाता है उसे जो चाहिए वो प्राप्त हो जाता है। मैं अपनी नौकरी में तरक्की चाहता हूँ, इसीलिए मैं उनके पास जा रहा हूँ। इस पर माँ कहने लगी कि तो तुम्हारी नौकरी में तरक्की के लिए तुम्हें उन बाबा के पास जाना चाहिए, लेकिन तुम बहू को साथ में लेकर क्यों जा रहे हो?
इस पर आदर्श भैया माँ से बोले, दरअसल जब मैं उनके पास अपनी इच्छा लेकर गया था तो उन्होंने मुझे ये बात कही कि मेरी तरक्की तभी हो सकती है जब मैं अपनी पत्नी को कुछ महीनों तक लगातार उनके पास ले जाकर साथ में बैठकर हम दोनों पति पत्नी साधना करें और उनके दिए हुए मंत्रों का जाप करें। इसीलिए मुझे पायल को अपने साथ ले जाना पड़ेगा। अचानक ही ये बात भैया के मुंह से सुनकर मैंने भी अपनी थाली फटाफट धोकर रखी और किचन से बाहर निकलकर भैया की बात सुनकर दंग रह गई। मैंने भैया से कहा कि क्या सच में बगल वाले गांव में चमत्कारी बाबा आए हुए हैं? तो भैया कहने लगे, हाँ सच कह रहा हूँ मैं, वहाँ पर बहुत बड़े सिद्ध बाबा आए हुए हैं। मुझे तो भैया की बात सुनकर यकीन ही नहीं हो रहा था। मैंने भैया से कहा कि मैं भी जल्दी से तैयार होकर आ जाती हूँ, आप मुझे भी उन बाबा जी के पास ले चलिए प्लीज़ भैया, क्योंकि मुझे भी बाबा जी से आशीर्वाद चाहिए ताकि मेरे परीक्षा में इतने अच्छे नंबर आएँ कि मैं पूरे स्कूल में टॉप कर जाऊँ। भैया मेरी बात सुनकर मुझे घूरने लगे और कहने लगे, चुपचाप आराम से घर में ही बैठी रहो, परीक्षा में नंबर बाबा जी के आशीर्वाद से नहीं आने वाले हैं, बल्कि खूब मेहनत से पढ़ाई करके आते हैं, समझी? आदर्श भैया ने मुझे बुरी तरह से डांट दिया था। मैं उनसे नाराज होकर मुंह फुलाकर अपने कमरे में चली गई थी। भाभी थोड़ी देर के बाद तैयार होकर भैया के साथ जाने के लिए कमरे से बाहर निकल आई थी और भैया भाभी दोनों ही घर से चले गए थे। उनके घर से निकलते ही माँ की बड़बड़ाहट शुरू हो गई थी। माँ कह रही थी कि अपनी पत्नी को घुमाने के लिए सिद्ध बाबा का झूठ बोल रहा है। मैं सब जानती हूँ कि ये दोनों ये बहाना करके कहाँ जाते हैं। ये जो मेरा बेटा अपनी चालाक पत्नी को सैर सपाटा कराने और चाट गोलगप्पे खिलाने ले जाता है, इसकी पत्नी है ही चालाक। मेरे मासूम से बेटे को भी अपनी तरह चालाक बना दिया है। वैसे देखो तो घर में किस तरह से मासूम बनी रहती है, मेरे सीधे साधे बेटे को अपने इशारों पर नचाती है और मेरा बेटा हमेशा अपनी पत्नी का गुलाम बना रहता है। मैंने देखा था जब भी भैया और भाभी घर वापस लौट कर आते थे तो भाभी की हालत बहुत ज़्यादा अजीब होती थी और उनकी सांस भी फूल रही होती थी, लेकिन दोनों के चेहरे पर एक अजीब सा संतोष का भाव होता था। भाभी घर में आते ही अपने कमरे में आराम करने के लिए चली जाती थी। एक घंटे के बाद जब वो कमरे से बाहर निकलती तो बिल्कुल ठीक लगती थी। भैया के चेहरे पर भी एक अजीब सी मुस्कान होती थी। मुझे ये सोचकर हैरत होती कि सिद्ध बाबा से मिलने इतनी रात को घने जंगल में जाने से भैया भाभी को क्या डर नहीं लगता है? उल्टा वो लोग तो ऐसा लगता था जैसे खुश होते हैं। कभी कभी तो मुझे ऐसा लगता कि क्या माँ ठीक कहती है, ये लोग बाहर घूमने फिरने और चाट खाने के लिए जाते हैं। इसीलिए जब भी माँ भैया और भाभी को खुश देखती तो वो बुरी तरह से भड़क उठती थी।
इसका कारण ये भी हो सकता था कि माँ को पायल भाभी शुरू से ही बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। हमारे घर की भी वही कहानी थी जो दूसरों के घरों की होती है। मेरी माँ भैया की शादी अपनी मर्जी के मुताबिक अपनी पसंद की लड़की से करवाना चाहती थी, लेकिन भैया ने तो भाभी को पसंद कर लिया था और उसके बाद उन्होंने माँ से भाभी के लिए रिश्ते के लिए कहा, लेकिन माँ इस रिश्ते के लिए राजी नहीं हो रही थी। वो नहीं चाहती थी कि पायल भाभी की शादी मेरे भैया के साथ हो जाए। जब माँ भैया के इस रिश्ते पर राजी नहीं हो रही थी तो भैया ने अपनी मर्जी से ही भाभी को भगाकर शादी कर ली और शादी करने के बाद वो उन्हें घर ले आए। अब आदर्श भैया माँ के इकलौते बेटे थे और वही हमारे घर में अकेले कमाने वाले थे। वो भैया को अपने आप से दूर नहीं कर सकती थी, इसीलिए उन्होंने उनको इस गलती के लिए माफ़ तो कर दिया, लेकिन वो आज भी भाभी को इस सब का कसूरवार ठहराती हैं और उनसे नफरत करती हैं। माँ का बिहेवियर भाभी के साथ बिल्कुल अच्छा नहीं रहता। हम दो बहनें थे और एक आदर्श भैया। मेरी बड़ी दीदी का नाम गीता था। मेरे पिताजी तो बीमार रहते थे और उनकी हमेशा दवाइयाँ ही चलती रहती थी। उनकी तबीयत कभी भी बिगड़ जाती थी। इधर माँ पिताजी की वजह से बहुत परेशान रहती थी, क्योंकि हमेशा मेरे पिता बीमार रहते और उनकी दवाइयों और इलाज में काफ़ी सारा पैसा खर्च हो जाता था। माँ का कहना था कि मेरा एक ही बेटा है और उसकी शादी मैं अपनी पसंद के मुताबिक करूँगी, लेकिन भैया ने माँ के सपने को चकनाचूर कर दिया था। मैं तो अभी पढ़ाई कर रही थी, मेरा इस साल इंटर होने वाला था। अब मेरे भैया भाभी की शादी को छः महीने होने वाले थे। मैंने जब से होश संभाला था, माँ और पिताजी को हमेशा छोटी छोटी बातों पर लड़ते हुए ही देखा था। मेरी दीदी की तो शादी हो गई थी, अब सिर्फ मैं ही कुंवारी बची थी, लेकिन मैं जल्दी शादी नहीं करना चाहती थी। मैं खूब पढ़ लिख कर कोई अच्छी नौकरी करना चाहती थी, मगर हमारे गांव में लड़कियों को नौकरी नहीं करने दिया जाता था। लेकिन मुझे तो नौकरी करती हुई लड़कियां बहुत पसंद थीं। मेरे पिताजी तो चाहते थे कि मैं खूब पढ़ूं लिखूं, लेकिन माँ हमेशा यही कहती थी कि लड़कियां घर गृहस्थी संभालती हुई अच्छी लगती हैं। मेरी माँ बहुत ही पुराने ख्यालों वाली औरत थी और वो चालाक सासों की तरह हमेशा मेरी भाभी को तंग करती रहती थी। मेरे पिता माँ को बहुत समझाते थे कि बहू पर इतना अत्याचार मत किया करो, तुम्हारे आगे भी बेटियां हैं, लेकिन मेरी माँ तो समझने के लिए तैयार ही नहीं थी। इस बात पर माँ और पिताजी दोनों में बहुत ज़्यादा लड़ाई रहती थी। भैया तो भाभी का बहुत ख्याल रखते थे, उनका बहुत कहना मानते थे, लेकिन मुझे कभी कभी ऐसा लगता था जैसे भाभी किसी बात से बहुत परेशान रहती हैं। लेकिन वो बेचारी फिर भी घर के सारे काम मन लगाकर किया करती थी और माँ की सारी बातों को खामोशी से सुना करती थी। कभी उन्होंने माँ को पलट कर जवाब नहीं दिया था, जबकि मेरी माँ भाभी को बहुत बुरा भला कहती थी। माँ तो भाभी से बहुत ज़्यादा बैर रखती थी।
सुबह सवेरे ही माँ उठकर बैठ जाया करती थी। ढंग से दिन भी नहीं निकलता था। गर्मियों का महीना था। हम सब लोग छत पर एक साथ सोया करते थे, क्योंकि दिन भर की गर्मी की वजह से कमरों के अंदर बहुत ज़्यादा घुटन पैदा हो जाती थी। हमारे घर में एसी भी नहीं था, जबकि रात को ठंडी हवा चलती थी तो हम छत पर सोने चले जाते थे। माँ सुबह के छः बजे ही उठ जाया करती थी और सबसे पहले आदर्श भैया के कमरे का दरवाज़ा बजाना शुरू कर देती थी। हमारी आँख माँ के दरवाज़ा खटखटाने की आवाज़ पर ही सबसे पहले खुलती थी। जिस अंदाज से माँ आदर्श भैया के कमरे का दरवाज़ा बजाती थी, हमें लगता था कि जैसे कोई तूफान आ गया है। हम उठकर बैठ जाते थे और आदर्श भैया तो आंखें मलते हुए दरवाज़ा खोलने के लिए आया करते थे। फिर वो माँ से इस बात की शिकायत करते थे कि माँ, अभी तो ठीक से दिन भी नहीं निकला है और आप अभी से ही जगाने के लिए आ गई हो। वो माँ से कहते, माँ प्लीज़ कम से कम ढंग से दिन तो निकलने दिया करो। आपको पता है ना कि मैं रात को भी देर से सोता हूँ, इसीलिए मेरी नींद पूरी नहीं हो पाती। उधर दिन ठीक से नहीं निकलता और इधर आप मेरा दरवाज़ा बजाना शुरू कर देती हो। माँ भैया की बात सुनकर रोना धोना शुरू कर देती थी। सुबह सुबह ही सारे घर में हंगामा मच जाता था। माँ आदर्श भैया से कहती कि अब तुझे मेरे आगे भी जुबान चलानी आ गई है। पहले तो तू मेरी हर बात को खामोशी से सुनता रहता था और तुझे पता है कि मैं पहले से ही तुझे इतनी सवेरे उठाती हूँ, लेकिन अब तो तुझे मेरी हर बात से शिकायत होने लगी है। जब से तेरी पत्नी इस घर में क्या आई है, तू तो अपनी पत्नी का गुलाम बनकर रह गया है और देखो मेरे सामने कितनी जुबान तेरी चलने लगी है। मुझे तो पहले से ही पता था कि पायल बहुत तेज लड़की है, इसीलिए तो मैं तेरी इसके साथ शादी के लिए राजी नहीं थी। इस लड़की ने तुझे मेरे आगे बोलना सिखा दिया है, वरना तू तो अपनी माँ का सीधा साधा सा बेटा था। माँ, भाभी और भैया को बहुत बुरा भला कह रही थी। पिताजी ने फिर माँ को डांट लगाई, कहने लगे, इतनी सुबह सुबह किस बात का शोर मचाया हुआ है? भैया फिर खामोशी से नहाने के लिए चले गए। हमारा घर पुराने टाइप का बना हुआ था। माँ की बहस की वजह से हमारे घर में सुबह सुबह हंगामा खड़ा हो जाता था। आदर्श भैया भी शाम को जब काम से घर आते और खाना खाने के बाद भाभी को तैयार करवाने के बाद जाने कहाँ लेकर चले जाते थे। माँ के नाराज होने की भी वो कोई फिक्र नहीं करते थे। अजीब बात ये थी कि भैया और भाभी जब भी घर वापस आते थे तो भाभी का चेहरा बहुत उदास होता था। उनके चेहरे पर थकान भी नजर आती थी और आदर्श भैया भाभी को आराम से पकड़कर घर में लाते थे, जैसे कि किसी बीमार इंसान को घर में पकड़ कर लाया जाता है। और भाभी सीधा अपने कमरे में जाकर एक घंटे तक आराम करती थी। लंबी लंबी सांसें भरने लग जाती थी, जैसे कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है। लेकिन इसके बाद भैया और भाभी एक दूसरे को देखकर इशारों में कुछ कहते थे और मुस्कुरा देते थे और आंखों से एक दूसरे को सांत्वना देते थे, जैसे कि वो आंखों ही आंखों में कोई बात करना चाह रहे हों।
मैं उन लोगों के इन आंखों के इशारों को नोटिस किया करती थी। मैं सब कुछ देखकर नज़र झुका लेती थी, लेकिन उन दोनों की मुस्कुराहट मेरी माँ के सीने को छलनी करके रख देती थी। मुझे न जाने क्यों दिन ब दिन उन बाबा से मिलने का इंटरेस्ट आने लगा था। मैं स्कूल में अपनी सहेलियों के साथ ही जाती थी और इत्तेफाक ये था कि जब मैं स्कूल से वापस लौटती थी तो रास्ते में ही उसी दूसरे गांव का जंगल भी पड़ जाता था। मुझे ना जाने क्यों बाबा से मिलने का बहुत इंटरेस्ट हो रहा था। मैंने इस बारे में अपनी सहेलियों को भी बता दिया था कि शायद मेरी किसी सहेली ने अब तक बाबा जी से मुलाकात की हो, लेकिन इस बात के बारे में मेरी सहेलियों में से कोई भी नहीं जानता था। किसी ने इस बारे में सुना भी नहीं था। मुझे तो बड़ी हैरानी हुई थी कि इतनी बड़ी ये बात है कि हमारे बगल के गांव में इतने सिद्ध बाबा आए हुए हैं जिनके पास इतनी चमत्कारी शक्तियां हैं और मेरी सहेलियों को इस बारे में कुछ पता ही नहीं है। ऐसी बात तो हमारे गांव में जंगल की आग की तरह फैल जानी चाहिए थी। फिर ये कैसे मुमकिन था कि किसी को भी इस बात के बारे में कुछ पता ही नहीं था। अब तो मेरा इंटरेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ने लगा था। सारा दिन अपनी क्लास में बैठकर भी मेरा सारा ध्यान बार बार उन बाबा जी की तरफ ही जा रहा था। हालांकि मैं पढ़ाई में बहुत अच्छी थी, मेरा दिमाग बहुत तेज़ था, हर साल मैं फर्स्ट आती थी और अब तो वैसे भी मेरा स्कूल में लास्ट ईयर चल रहा था। मेरा इंटर कंप्लीट होने के बाद मेरा एडमिशन कॉलेज में होना था। मेरी टीचर्स हमेशा मेरी तारीफ़ करती थी, लेकिन फिर भी मेरे दिल में बारहवीं का डर बना हुआ था और एक इच्छा भी ये थी कि मैं पूरे स्कूल में टॉप करूं, इसीलिए मैं हमेशा अपनी पढ़ाई पर फोकस करती थी। लेकिन आज मेरा दिमाग ना जाने कहाँ खोया हुआ था। मेरी टीचर ने जब मुझे खोया हुआ देखा तो पूछा कि तुम्हें क्या हुआ है, तुम कहाँ ख्यालों में खोई हुई हो। अचानक मैं उनकी बात पर घबरा गई थी। दिमागी तौर पर मेरा ध्यान तो बाबा जी की तरफ ही पड़ा हुआ था। मैं बार बार उनके बारे में ही सोच रही थी जो कि जंगल में रहते थे, लेकिन भैया भाभी के अलावा बाबा जी से अभी तक कोई भी मिलने नहीं गया था। मुझे याद आने लगा कि बचपन में टीवी पर हम वो सारे ऐसे नाटक देखा करते थे जिसमें हम कई सारे ऋषि और मुनियों को तपस्या करते हुए देखते थे। कभी वो बारिश में बैठे हुए तपस्या करते थे तो कभी तेज़ धूप में, और उनकी जादुई शक्तियों को देखकर मुझे बहुत ही अचंभा होता था। वो तरह तरह के चमत्कार करते थे जिसे देखकर मुझे तो अपनी आंख पर यकीन ही नहीं होता था। लेकिन हम लोग इस तरह से खुश होते थे जैसे कि किसी अजूबे को देख लिया हो। उन्हें देखकर मेरा भी दिल करता था कि काश मेरे पास भी ऐसी ही शक्तियाँ आ जाएं तो मैं अच्छी अच्छी खाने की चीज़ें अपने आसपास जमा कर लूँ और खूब सारे नए नए कपड़े भी ले आऊँ।
मैंने अब तक ऐसे चमत्कारी बाबा को सिर्फ या तो टीवी में देखा था या उनके बारे में किताबों में पढ़ा था, लेकिन अभी तक ऐसे बाबा को मैं अपनी आँखों से साक्षात नहीं देख पाई थी। फिलहाल अभी तो मैं बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो रही थी। मेरे सामने मेरी टीचर खड़ी हुई थी और उन्होंने मेरे हाथ पर डंडा मार दिया। वो मुझे घूर कर देखने लगी, कहने लगी, तुम्हारा ध्यान कहाँ है? मैंने उनसे नज़रें चुरा ली। टीचर ने डंडा मेरे हाथ पर बड़ी ज़ोर से मारा था। मैंने जल्दी से बाबा जी पर से अपना ध्यान हटा लिया और पढ़ाई करने लगी। छुट्टी के टाइम मैंने सोचा कि एक बार मैं जंगल वाले रास्ते पर कुछ देर तक रुक कर वहाँ पर देखूंगी, शायद मुझे कोई बाबा जी के पास जाता हुआ दिख जाए। मैंने फैसला कर लिया था और सोचा था कि मैं अकेले तो उस जंगल के अंदर नहीं जा सकती हूँ, मुझे अपनी सहेलियों को भी इस बारे में बताना होगा। मैं अपनी सहेलियों के साथ उसी रास्ते से जाने लगी थी जहाँ पर वो जंगल पड़ता था। मेरे अंदर एक अजीब सी एक्साइटमेंट जाग रही थी। एक तो बाबा जी से मिलने का इंटरेस्ट और खुशी थी, लेकिन दूसरा ये डर भी था कि घर में अगर किसी को पता चल गया तो ना जाने क्या हो, क्योंकि ये जंगल काफ़ी सुनसान था। अगर वहाँ पर किसी ने मुझे नुकसान पहुँचा दिया तो ना जाने मेरे साथ क्या हो जाए। आसपास के गांव और मेरे गांव में भी कई बार सुनसान इलाकों में लड़कियों के साथ छेड़खानी और उसके अलावा न जाने कैसी कैसी घटनाएं होती रहती हैं। इन सब के बारे में मैंने बहुत बार अपने घर वालों से और आसपास के लोगों से सुना है। हम सारी सहेलियां मिलकर उस जंगल वाले रास्ते के पास आ गई थीं। मैंने अपनी सहेलियों को वहाँ पर रुकने के लिए कहा, लेकिन मेरी सारी सहेलियों को अपने घर समय पर जाना था। मैंने उनसे कहा कि कुछ देर यहाँ रुकते हैं, क्योंकि मुझे लगा कि कोई ना कोई तो बाबा जी से मिलने ज़रूर जाएगा। लेकिन वो कहने लगी कि उन्हें लेट हो रहा है, इसलिए वो लोग चली गईं। तो फिर मैंने उनको जाने दिया और मैं खुद अकेले खड़े होकर वहाँ पर किसी के आने का इंतज़ार करने लगी। मुझे कैसे भी करके बाबा जी से मिलना था और टॉप करने के लिए वो जो भी मंत्र बताते थे वो चाहिए था, इसीलिए मैं घर नहीं गई थी। मुझे वहाँ पर खड़े हुए काफ़ी देर हो गई थी। मैं चारों तरफ देख रही थी। मेरे दिल में एक डर भी था कि कहीं मेरे गांव की किसी पहचान वाले ने अगर मुझे यहाँ अकेले खड़ा हुआ देख लिया तो ना जाने क्या होगा। मैं इसीलिए बहुत सावधानी से चारों तरफ नज़रें दौड़ा रही थी। उस वक्त तो इतनी धूप थी कि मुझे वहाँ पर टहलते हुए काफ़ी देर हो गई थी और मुझे बहुत गर्मी भी लग रही थी। मेरा पूरा शरीर पसीने से भीग चुका था। लगभग एक घंटा पूरी सावधानी के साथ चारों तरफ नज़र घुमाते हुए मैं इंतज़ार करके थक चुकी थी, लेकिन वहाँ कोई भी नहीं आया था। मैं बड़ी मायूस सी हो गई थी। मायूस होकर जब मैं घर वापस आई तो माँ बहुत ज़्यादा गुस्से में थी। मैंने देखा कि माँ भाभी को डांट रही थी और भाभी भी रो रही थी। मैं समझ गई थी कि माँ ने ज़रूर भाभी से कुछ ऐसा वैसा कह दिया होगा।
माँ ने भाभी से कहा कि पायल, तुम्हारे ये हथकंडे मेरे घर पर नहीं चलेंगे। बहाने बना बना कर तुम मेरे बेटे को रात को घर से न जाने कहाँ घुमाने फिराने की जिद लेकर चली जाती हो। तुम मेरे बेटे को मुझसे दूर नहीं कर सकती। मैं तुझे समझा देती हूँ कि रात को अपना बिस्तर छत पर लगा लेना। इतनी गर्मी है फिर भी तुम दोनों बंद कमरे में सोते हो। तुम दोनों को कमरे के अंदर नींद कैसे आ जाती है? आदर्श को तो शादी से पहले बिल्कुल भी गर्मी बर्दाश्त नहीं होती थी और अब गर्मी के महीने में भी कमरा बंद करके सो रहा है। वो पहले हम सब लोगों के साथ ही छत पर सोया करता था। न जाने तूने मेरे बेटे पर ऐसा क्या जादू कर दिया है कि वो हमेशा तेरा ही कहना मानता है। मैं भी देखती हूँ कि रात को तुम लोग कैसे कमरे में अंदर सोते हो। माँ को ना जाने भाभी से क्या प्रॉब्लम थी, वो बेचारी बिना आवाज़ के रो रही थी। भाभी माँ से कहने लगी कि माँ जी, मैंने तो आदर्श से कहा था कि हम लोग छत पर बिस्तर लगाकर सो जाते हैं, लेकिन उन्होंने मना कर दिया था। भाभी की किसी भी बात पर माँ को कोई यकीन नहीं आ रहा था। माँ भाभी से कहने लगी कि बस बस रहने दे, मेरे सामने ज़्यादा मासूम बनने की ज़रूरत नहीं है। माँ ने तो फ़ौरन ही उन्हें टोक दिया था। मेरी बड़ी दीदी, उनका रंग बहुत ज़्यादा सांवला था, उनका कहीं भी रिश्ता नहीं हो पा रहा था। जब भाभी हमारे घर शादी करके आई थी तो माँ को उनका बड़ा भाई बहुत पसंद आया था। इसीलिए माँ ने शर्त रखी थी कि मैं तुझे एक ही शर्त पर एक्सेप्ट करूँगी, जब तू मेरी बेटी की शादी अपने भाई से करवा देगी। भाभी की फैमिली वाले तो पहले से ही उनसे बहुत ज़्यादा नाराज़ थे। बड़ी मुश्किल से भाभी ने अपनी फैमिली को अपनी तरफ से राजी किया था और फिर अपने भाई को भी राजी किया था कि वो अपनी बहन का घर बसाने की खातिर उनकी ननद से शादी कर लें। अब भाभी ने तो भागकर शादी की थी। वो लोग भाभी से बहुत ज़्यादा नाराज़ थे, लेकिन बहन भाई का रिश्ता तो बहुत ही प्यार से बनाया गया होता है। इसीलिए अपनी बहन का घर बसाने की खातिर अपनी बहन को खुश देखने की वजह से उनके भैया ने भाभी को माफ़ कर दिया और साथ ही साथ मेरी बड़ी दीदी के साथ शादी भी कर ली। भाभी का भाई मेरी दीदी को बहुत ख्याल रखता था, हमेशा उनके इशारों पर चलता था, जबकि मेरी दीदी का रंग तो बहुत दबा था। इस वजह से उनका कहीं भी रिश्ता भी नहीं लग पा रहा था। लेकिन शादी करने के बाद वो अपनी पत्नी को बहुत प्यार करने लगे थे। मेरी बड़ी दीदी बहुत अच्छी थी और बहुत अच्छे बिहेवियर की थी, लेकिन मेरी माँ ने उनकी आदतों को बिगाड़ दिया था। माँ हर रोज़ उनसे फ़ोन पर घंटों बातें करती और उन्हें कहती थी कि अपने पति को काबू में रखा करो, और यहाँ पायल भाभी को वो परेशान करती रहती थी। हालांकि सुबह सुबह ही उठकर भाभी घर के कामों में लग जाती थी। सुबह होते ही उन्होंने सबके लिए नाश्ता बनाना होता था, घर की सफाई करती थी, दोपहर का खाना बनाती थी। सारे काम ज़्यादातर भाभी ही किया करती थी। माँ तो सिर्फ थोड़ा बहुत पिताजी का ही काम कर लेती थी।
मुझे खुशी थी कि चलो इस सब के बीच में माँ ने मुझ पर कोई ध्यान नहीं दिया था और मैं उनके गुस्से से बच गई थी और सवाल जवाबों से भी कि मैं इतनी देर से घर लौटकर क्यों आई हूँ। किसी का भी मुझ पर कोई ध्यान नहीं था। मैं खामोशी से दबे पाँव अपने कमरे में चली गई। आदर्श भैया तो नाश्ता करने के बाद सुबह को अपनी नौकरी पर जाने के लिए घर से निकल जाते थे और फिर शाम को ही घर लौटते थे और तब तक पायल भाभी की बात बात पर शामत ही आती रहती थी। मैं इतनी गर्मी में स्कूल से आई थी, आते ही मैं नहाने के लिए चली गई। ठंडे ठंडे पानी से नहाकर मुझे बहुत सुकून मिल गया था। उस टाइम भाभी अपने कमरे में बैठी हुई थी। मैं भाभी के कमरे में चली गई। वो बेचारी खाना खाते खाते आंसू भी बहा रही थी। मैं भी उनके पास बैठ गई। उन्होंने मुझे भी कहा कि तुम भी खाना खा लो, लेकिन मैंने इनकार कर दिया और कहा कि भाभी आप खाना खाइए, आपकी तबीयत ठीक नहीं लग रही है। उन्होंने कहा तुम ठीक कह रही हो, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। भाभी की ऐसी हालत देखकर मुझे माँ के बिहेवियर पर अफसोस हो रहा था। मैंने भाभी को तसल्ली दी कि माँ को तो ऐसी कड़वी बातें बोलने की आदत है, आप उनकी बातों को दिल पर मत लिया करो। मेरी थोड़ी सी हमदर्दी से भाभी बोलने लगी थी और कहने लगी, मैं कुछ भी कर लूँ लेकिन मेरी सास का मेरे प्रति बिहेवियर कभी भी ठीक नहीं होता। मैंने कहा भाभी आप माँ की बातों पर ध्यान मत दिया करो, एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल दिया करो। मेरी बात सुनकर उन्हें तसल्ली हो गई थी। फिर मैंने मेन मुद्दे पर बात की। मैंने भाभी से कहा, भाभी आप जंगल से होकर किस रास्ते पर बाबा जी के पास जाती हैं, क्योंकि मुझे तो उनके पास जाते हुए अभी तक कोई भी नज़र ही नहीं आया। मैं तो लगभग एक घंटे तक जंगल के पास खड़े होकर चारों तरफ देखकर इंतज़ार करती रही। मेरी बात पर भाभी हैरान हो गई थी और उनके चेहरे के एक्सप्रेशन बदल गए थे। वो कहने लगी कि तुम क्यों वहाँ पर खड़े होकर किसी के आने का इंतज़ार कर रही थी, तुम छोटी हो, अगर तुम्हारे साथ वहाँ पर कोई ऊंच नीच हो जाती तो फिर हम लोगों का क्या होता। मैंने ध्यान से भाभी की तरफ देखा था। वो दुबली पतली सी थी और मेरी सेहत तो भाभी से थोड़ी ज़्यादा ही थी। मैंने कहा, भाभी आप इतनी ताकतवर नहीं होंगी, लेकिन मैं तो आपसे ज़्यादा ताकतवर हूँ, मैं तो किसी से भी लड़ जाऊंगी। इस पर भाभी कहने लगी, क्या तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है, ये तुम क्या बोल रही हो। मैंने भाभी से कहा, प्लीज़ भाभी मुझे भी उन बाबा जी से मिलने का बड़ा शौक़ है, इसीलिए मुझे भी अपने साथ लेकर चलो ना। रात को जब भैया आपको अपने साथ बाबा जी के पास लेकर जाएंगे तो मैं भी आपके साथ चलूँगी। ना जाने क्यों वो मेरी बात पर अजीब ही परेशानी का शिकार हो गई थी और वो मुझसे नज़रें चुराने लगी। कहने लगी, तुम इस बारे में अपने भैया से ही पूछ लेना। जिस तरह से उन्होंने मुझे टाल दिया था, मुझे तो अब माँ की बातें सच ही लगने लगी थी कि भाभी भैया के कान भरती हैं, वरना मुझे अपने साथ ले जाने में उन्हें क्या प्रॉब्लम है। उनके साथ मैं भी अगर चली जाऊंगी तो ऐसा क्या हो जाएगा। मैं उनकी किसी भी चीज़ में कोई दखल अंदाजी थोड़ी ना करूंगी, चुपचाप एक तरफ बैठ जाऊंगी और जब उनकी साधना पूरी हो जाएगी तब कहीं मैं बाबा जी से अपने लिए बात करूंगी। लेकिन वही हुआ जिसका मुझे शक था। भाभी के इशारे पर भैया मुझ पर बरस पड़े, कहने लगे कि मैं तुम्हें अपने साथ लेकर नहीं जाऊंगा। अब तो मुझे भी भाभी पर गुस्सा आ गया था। मेरे दिमाग में फिर एक ऐसा आइडिया आया कि मेरे होश से उड़ने लगे थे। पता नहीं ये कैसे बाबा जी हैं जिनसे मिलने के लिए सिर्फ भैया भाभी ही जाते हैं, वो भी रात को। और फिर भैया सिर्फ भाभी को ही अकेले लेकर उनके पास क्यों जाना चाहते हैं। और ऐसा भी नहीं है कि उनसे मिलने पूरे गांव में कोई और भी गया हो, सिर्फ भैया भाभी ही सबसे छुपकर रात में जाते हैं। और फिर उनसे मिलकर भाभी को ऐसा क्या हो जाता है कि जब वो घर वापस आती हैं तो उनसे ना तो ठीक से चला जा पा रहा होता है और ना ही उनकी तबीयत ठीक लग रही होती है। उन्हें बहुत ज़्यादा थकान होती है और भैया उनको पकड़ कर लाते हैं। और फिर जब एक घंटे वो आराम कर लेती हैं, फिर वो एक दूसरे को देखकर अजीब तरह से इशारे करते हैं। ऐसा क्या है कि भैया भाभी ही स्पेशली उन बाबा जी से मिलने जाते हैं। बाकी तो मैंने आज तक कभी भी किसी के मुंह से उन बाबा जी के बारे में कोई बात तक नहीं सुनी थी। मैं जब भी अपनी सहेलियों से मिलती थी और उनसे कहती थी कि दूसरे गांव के जंगल वाले रास्ते पर तुम लोगों ने कभी सिद्ध बाबा से मिलते हुए किसी को देखा है, तो सबकी सब मेरा मजाक उड़ाने लग जाती थी। वो कहती थी कि ऐसे कौन से जादूगर बाबा हैं जो इस जंगल में रहने आ गए हैं। अरे अगर ऐसी कोई बात होती तो अब तक तो हमारे गांव में लोगों की भीड़ लग गई होती इस जंगल में, क्योंकि ऐसे जादुई बाबा का आशीर्वाद लेने और उनसे अपनी मनोकामना पूरी करवाने के लिए गांव वाले पीछे थोड़ी ना रहने वाले हैं। अगर ऐसा होता ना तो अब तक तो जंगल में लाइन लगी पड़ी होती और आसपास के बाकी के गांव के लोग भी यहाँ पर टेंट लगाकर रहने लगते। मेरी सहेलियों की बात तो ठीक थी, आखिर अभी तक मेरे गांव से तो छोड़ो, आसपास के किसी भी गांव से मुझे कोई भी उन बाबा जी से मिलते हुए नज़र क्यों नहीं आया था। अब तो मेरे अंदर एक जासूस जाग चुका था। मुझे अब इस राज से पर्दा हटाना ही था कि आखिर ऐसा कौन सा राज है जो भैया भाभी रोज इसी टाइम पर बाबा जी से मिलने जाते हैं, वो भी माँ के मना करने के बावजूद भी। मैं अब दिल ही दिल में ये ठान चुकी थी कि इस सच्चाई को मैं सामने लाकर ही रहूँगी। अभी मैंने अपनी बात पर ध्यान दिया ही था और मैं इस बारे में सोच रही थी कि मेरी बड़ी दीदी रोते रोते हुए हमारे घर पर आ पहुंची थी। उनके पति से उनका बहुत बड़ा झगड़ा हो गया था और उन्होंने दीदी के मुंह पर थप्पड़ मार दिया था।
अब हमारे घर पर एक और तूफान खड़ा हो चुका था। काफ़ी दिनों तक दीदी हमारे घर पर ही रही और कुछ दिनों बाद उन्होंने एक अजीब सी रट लगा ली। वो कहने लगी कि आदर्श भैया भी पायल भाभी को एक दो थप्पड़ मारकर उनको उनके मायके छोड़कर आए। ये बात सुनकर तो भैया जम से गए थे, क्योंकि भैया भाभी आपस में एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे और वो बहुत खुश रहते थे। भैया ने कहा कि तुम्हारे इस मैटर में भला मेरा और पायल का क्या कसूर है। ये बात कहनी थी कि माँ तो भैया के पीछे ही पड़ गई। कहने लगी, हाँ तुम्हारी पत्नी तो बहुत मासूम है, मेरी बेटी का ही सारा कसूर है। मुझे अपनी बेटी की शादी इस मनहूस के भाई के साथ करनी ही नहीं चाहिए थी। मुझे क्या पता था कि वो मेरी बेटी के साथ अत्याचार करता है, उस पर हाथ उठाता है। आदर्श भैया कहने लगे, आपकी बेटी ने ही कुछ गलत किया होगा, तभी तो इसका पति भी इस पर हाथ उठाने पर मजबूर हो गया है। ऐसे ही तो कोई किसी पर हाथ नहीं उठाता। माँ कहने लगी, तुझे अपनी बहन की तकलीफ का जरा भी एहसास नहीं है। ये बात सुनकर पिताजी को भी गुस्सा आ गया था। उन्होंने भी माँ को डांट लगाई और कहा कि आदर्श बेटा ठीक कह रहा है, तू अपनी बेटी से फ़ोन पर बात किया करती थी और उसको यही समझाती रहती थी कि अपने पति को हमेशा काबू में करके रखना, हर मर्द काबू में आने वालों में से नहीं होता। तेरी बेटी ने तेरा कहना मानकर ही अपने घर में लड़ाई झगड़ा पैदा किया होगा, तभी इसका पति इस पर हाथ उठाने पर मजबूर हो गया होगा। इस बात पर माँ और पिताजी दोनों में आपस में झगड़ा होने लगा था। हमारा घर तो ऐसा अखाड़ा बन गया था जहाँ पर हमेशा झगड़ा ही होता रहता था। लेकिन माँ और दीदी ने तो जिद बांध ली थी कि अब तो इस घर में तुम्हारी पत्नी तभी वापस आएगी जब ये अपने भाई को जाकर समझाएगी कि वो मेरी बेटी से आकर माफ़ी मांगे और उसे यहाँ से इज्जत के साथ लेकर जाए। भैया बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गए थे। भला ये किस तरह की जिद थी। इस सब में भैया और भाभी का तो कोई कसूर नहीं था। भैया बार बार भाभी की तरफ देख रहे थे और भाभी का तो रो रो कर बुरा हाल था। भाभी खुद से ही आकर आगे बढ़ी और माँ से कहने लगी कि माँ जी, मुझे दीदी का दुख है, लेकिन भैया की सज़ा मैं क्यों भुगतूं। भाभी की बात बिल्कुल ठीक थी, लेकिन कुछ भी हो जाता मेरी माँ अपनी जिद से हटने वाली नहीं थी, चाहे वो दोनों का रिश्ता ही क्यों ना ख़त्म करवा देती। अगर एक तरफ रिश्ता ख़त्म हो रहा था तो माँ भाई और भाभी का भी रिश्ता ख़त्म करवाने पर तुल जाती। माँ पर तो पिताजी की भी किसी बात का कोई असर नहीं होता था। आदर्श भैया ने भाभी पर हाथ तो नहीं उठाया, लेकिन उन्हें सामान पैक करने को कहने लगे। बोले, पायल जाकर तुम अपना सामान पैक करो, मैं तुम्हें तुम्हारे मायके छोड़कर आता हूँ।
भाभी को इस बात पर बहुत गुस्सा आ गया था और वो कहने लगी, आदर्श, तुम मुझे किस बात की सज़ा दे रहे हो? भैया ने अपनी नज़र झुका ली थी। भैया माँ की जिद के सामने इनकार नहीं कर सकते थे। माँ को तो सिर्फ लड़ाई झगड़ा करने का मौका चाहिए होता था। माँ कहती कि अगर मैं अपनी पसंद की लड़की इस घर में लेकर आती तो वो मेरे घर को स्वर्ग बना देती। मैंने तो बेकार ही इसके भाई की शादी अपनी बेटी के साथ करवाई, कहीं और करवाती तो मेरी बेटी का घर भी खुशी खुशी बसा हुआ होता। माँ ने रो रो कर बुरा हाल कर दिया था। उधर पिताजी का गुस्सा ऐसी बातें सुनकर हाई हो चुका था। पायल भाभी रोते रोते अपना सामान पैक करके घर से जा चुकी थी, क्योंकि झगड़ा अब डाइवोर्स तक पहुंच चुका था। क्योंकि माँ की शर्त थी कि तुझे अगर अपनी बहन का घर बसाना है तो अपनी पत्नी को डाइवोर्स देना ही होगा। लेकिन भैया तो किसी भी हाल में भाभी को नहीं छोड़ सकते थे। अब घर में हर दिन इस बात पर झगड़ा होने लगा था। रात के टाइम पर अचानक मेरी आंख खुली। मैंने देखा कि भैया के कमरे का दरवाज़ा खुला हुआ था और वो अपने कमरे में मौजूद नहीं थे। बाहर का गेट खोलकर घर से बाहर चले गए थे। मैं सोच रही थी कि आज तो भाभी भी घर में नहीं है, भैया इस टाइम पर कहाँ गए होंगे। लेकिन ये एक दिन की बात नहीं थी। अब तो मैंने देखा कि भैया हर रोज़ रात को घर से निकल जाते थे। इस बार मैंने भैया का पीछा करने की ठान ली थी। जैसे ही भैया बाहर निकले, मैं भी जल्दी से दुपट्टा ओढ़कर घर से निकल गई थी। माँ और पिताजी तो उस वक्त गहरी नींद में सोए हुए थे। सड़कों पर गहरा सन्नाटा छाया हुआ था। मैंने देखा कि भैया भाभी के मायके की तरफ जा रहे थे, क्योंकि भाभी का मायका भी हमारे घर से थोड़ी ही दूरी पर था। इस टाइम वो भाभी के मायके की तरफ क्यों जा रहे थे? मुझे तो डर लग रहा था कि कहीं भैया ने अगर मुझे उनका पीछा करते हुए देख लिया तो मेरी तो पिटाई लग जाएगी। मुझे लगा कि कहीं भैया भाभी को मायके से बाबा जी के पास तो नहीं लेकर जाने वाले हैं। पहले भैया भाभी के घर गए। मैंने देखा कि भाभी दरवाजे पर ही खड़ी होकर भैया का इंतजार कर रही थी। उन्होंने अपने चेहरे को छुपाया हुआ था। वो दोनों हाथ पकड़कर चलने लगे। मैं भी उनका पीछा कर रही थी। वो दोनों जंगल वाले रास्ते के साथ लगी हुई सड़क पर चलने लगे थे। मुझे डर लग रहा था कि कहीं अचानक से कोई मुझे पकड़ ना ले और जंगल में ना खींच ले जाए। अगर ऐसा हुआ तो फिर मैं अपना बचाव कैसे करूँगी? मेरे दिल में आया कि मैं यहाँ से वापस लौट जाऊँ, लेकिन मेरे अंदर बैठे शक ने मुझे ऐसा करने से नहीं दिया। मेरे अंदर तो बस ये जानने का इंटरेस्ट था कि भैया भाभी रात को बाबा जी से ही मिलने जाते हैं या फिर कुछ और करने जाते हैं। मैं उनके पीछे पीछे ही चल रही थी। भैया भाभी को लेकर पता नहीं कहाँ जा रहे थे। हम लोग चलते चलते काफ़ी दूर तक आ गए थे।
मैंने तो ये रास्ता भी नहीं देखा था, मैं तो बस उनको फॉलो कर रही थी। मुझे डर भी बहुत लग रहा था, लेकिन मैं देखना चाह रही थी कि आखिर ये दोनों कहाँ जा रहे हैं और फिर इतनी रात को इनका यहाँ से जाने का क्या मतलब बनता है। ये सड़क बहुत लंबी थी, हम लोग चलते चलते काफ़ी दूर तक आ गए थे। तभी अचानक मुझे किसी चीज़ की हलचल महसूस हुई। मैं घबरा गई कि कहीं कोई चोर या डाकू तो नहीं आ गया। जैसे ही मैंने पलट कर देखा तो दूर से एक गाड़ी आ रही थी। मेरी जान में जान आई, लेकिन मैं देखकर हैरान थी कि भैया और भाभी एक सरकारी अस्पताल के अंदर चले गए थे। ये सरकारी अस्पताल हमारे गांव के बाहर कुछ दूरी पर बना हुआ था। भैया भाभी सरकारी अस्पताल के अंदर गए, मैं भी उन दोनों के पीछे अंदर चली गई। जैसे ही मैं अंदर गई तो वहाँ पर मुझे एक नर्स ने रोक लिया और मुझसे पूछा कि तुम्हें क्या काम है। मैंने अपना चेहरा दुपट्टे से छुपाया हुआ था। अचानक भैया भाभी ने पीछे पलट कर देखा और उन दोनों ने मुझे पहचान लिया। मैं हैरान रह गई थी और मेरी सच्चाई भैया भाभी के सामने आ गई थी। भैया भाभी ने नर्स को कहा कि ये लड़की हमारे साथ है, क्योंकि रात के इस टाइम पर अस्पताल वालों को भी चौकन्ना रहना पड़ता है कि कहीं कोई गलत इंसान अस्पताल में ना घुस जाए। मुझे भैया से बहुत ज़्यादा डर लग रहा था। भैया मेरे करीब आए और मुझे घूर कर देखने लगे। मैंने अपनी नज़रें नीचे झुका ली थी क्योंकि भैया समझ गए थे कि मैं दोनों का पीछा करते हुए यहाँ तक आई हूँ। जिसकी मुझे उम्मीद थी वही हुआ। भैया ने मुझे डांटते हुए कहा, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? मैंने भैया से कहा कि मैं आप लोगों का पीछा कर रही थी। मैंने घर में आपको बिस्तर पर मौजूद नहीं पाया तो मैं आपका पीछा करते हुए यहाँ तक आ गई। लेकिन अब आप मुझे ये बताइए कि आप दोनों यहाँ इस अस्पताल में क्या करने आए हो? भैया भाभी एक दूसरे का चेहरा देखने लगे। फिर भाभी ने भैया से कहा कि अब ये यहाँ तक हमारा पीछा करते हुए आ गई है तो हमें इसको सब कुछ बता देना चाहिए। मैं भी बड़ी हैरानी से भैया भाभी की तरफ देख रही थी। भाभी की आंखों में मुझे आंसू नजर आ रहे थे। भैया ने कहा कि तुम ही बताओ, हमारे घर में जो हंगामा रोज मचा रहता है और माँ करती है, इसमें मेरा और तुम्हारी भाभी का क्या कसूर है? माँ चाहती है कि मैं दीदी की खातिर पायल को डाइवोर्स दे दूं, लेकिन मैं ऐसा नहीं कर सकता। माँ ने ही तो ज़बरदस्ती पायल के भाई के साथ दीदी की शादी करवाई थी। हालांकि पायल का भाई शादी करने के लिए तैयार भी नहीं था, लेकिन वो सिर्फ अपनी बहन का घर बसाने की खातिर शादी करने के लिए तैयार हुआ था। अब जब वो अपने पति से लड़ झगड़ कर हमारे घर वापस आ गई है तो इसमें भी पायल का कोई कसूर नहीं है और सज़ा पायल को और मुझे दी जा रही है। तुम जानती हो कि मैं तुम्हारी भाभी से कितना प्यार करता हूँ। मैं इससे दूर नहीं रह सकता और मैं यहाँ अस्पताल में आज पहली बार नहीं आया। हर रोज़ मैं यहाँ अस्पताल में आता हूँ। तुम्हारी भाभी को एक अजीब तरह की बीमारी है जिसमें इसके शरीर की रोज़ाना मशीनों के द्वारा थेरेपी की जाती है। इस अस्पताल में सारी मशीनें मौजूद हैं। मैं हर रोज़ तुम्हारी भाभी को यहाँ थेरेपी के लिए लेकर आता हूँ।
मुझे पता है कि माँ कभी भी हमें एक साथ घूमता हुआ नहीं देख सकती, इसीलिए मैं घर पर सिद्ध बाबा जी का बहाना बनाता था। अगर मैं उनको पायल की बीमारी के बारे में बता देता तो माँ पायल को और ज़्यादा तंग करती और कहती कि बीमार होते हुए भी मेरे बेटे के पल्ले बंध गई है। मैं नहीं चाहता था कि पायल की बीमारी की वजह से माँ उसे और ज़्यादा परेशान करे, इसीलिए मैं खामोशी से यहाँ पर चुपचाप पायल का इलाज करवा रहा हूँ। मैं माँ के भी खिलाफ नहीं जा सकता और अपनी पत्नी के भी, जबकि मुझे पता है कि कौन सही है और कौन गलत है। माँ ने जब कहा कि पायल को घर से निकाल दो तो मैं उनके कहने पर ही उसे उसके मायके छोड़ आया, क्योंकि मुझे अब ये और अच्छा मौका मिल गया था कि मैं रात को बहाने से पायल के मायके से उसे थेरेपी कराने के लिए ले जाया करूँगा और मुझे बाबा जी वाला झूठ भी नहीं बोलना पड़ेगा। उस दिन मेरे दिमाग में कोई आइडिया नहीं आया था, इसीलिए मैंने बाबा जी वाली बात कह दी थी। मैं बड़ी हैरानी से भैया की बातें सुनने लगी। मैंने कहा, भैया मैं तो आपका पीछा करते हुए इसलिए आई थी कि कहीं आप आज भी भाभी को बाबा जी के पास लेकर जा रहे होंगे, क्योंकि मुझे भी ये सुनकर बहुत खुशी हो रही थी कि हमारे गांव में इतने चमत्कारी बाबा आए हुए हैं और मुझे भी उनसे मिलना था। लेकिन जब आपने जंगल वाला रास्ता पार कर लिया तो मैं समझ गई थी कि आप लोग कहीं और ही जा रहे हो। लेकिन भाभी का ये इलाज कब से चल रहा है? भैया ने कहा कि तुम्हारी भाभी के शरीर में एक अजीब तरह की बीमारी पैदा हो गई है, जो कोई इतनी बड़ी तो नहीं है, लेकिन उसके लिए थेरेपी होना बहुत ज़रूरी है ताकि आगे चलकर इस बीमारी की जड़ ख़त्म हो जाए। और ये इलाज चार महीने से चल रहा है, लगभग एक महीने का इलाज और रह गया है। उसके बाद मैं पायल को उसके मायके से ही ले जाकर कहीं दूसरे घर में शिफ्ट हो जाऊंगा, क्योंकि उस घर में रहते हुए तो माँ कभी भी हमें चैन से जीने ही नहीं देगी। मैं दोबारा वापस अपने घर नहीं जाऊंगा। अगर हर रोज़ हमारे घर में लड़ाई झगड़ा होता रहेगा तो पायल दिन ब दिन और ज़्यादा बीमार होती चली जाएगी। जब उसकी ये थेरेपी होती है तो पायल बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और इसके शरीर में थकावट होने लगती है। मैं उसे पकड़ कर लेकर आता हूँ और मैं उसको देखकर खुश होता हूँ कि बस कुछ और दिनों की बात है और मेरी पत्नी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। मैंने भैया से माफ़ी मांगी और कहा कि भैया मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझे आपका ऐसे पीछा नहीं करना चाहिए था, बल्कि मुझे आपसे इस पूरी बात के बारे में पहले पूछ लेना चाहिए था। भैया ने कहा, कोई बात नहीं, बस तुम हमारे लिए प्रार्थना करो, क्योंकि माँ मेरे और मेरी पत्नी पर ज़्यादा ही अत्याचार करने लगी है। भाभी की थेरेपी होने लगी थी। भाभी की थेरेपी होते हुए देखकर मुझे डर लगने लगा था, क्योंकि उनकी चीखें निकल रही थी। ये एक ऐसी थेरेपी थी जिसमें शरीर का गंदा खून निकाल लिया जाता था, क्योंकि ये जो बीमारी है वो भाभी के खून की वजह से थी। वो सारी बीमारी उनके गंदे खून के थ्रू निकल जाएगी। फिर हम भाभी को लेकर उनके मायके चले गए थे। मैंने घर जाकर पिताजी को सारी बात बता दी, क्योंकि एक वही थे जो माँ और दीदी को काबू में कर सकते थे और भैया को घर बुला सकते थे। पिताजी ने माँ को खूब डांट लगाई और कहा कि अगर मेरा बेटा अपनी पत्नी को लेकर घर वापस लौट कर नहीं आया तो फिर मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। आज पिताजी ने भी फैसला कर लिया था कि आर या पार ही होगा। माँ के पास तो अब कोई रास्ता ही नहीं बच रहा था, इसलिए उन्होंने अपने आप को शांत कर लिया, क्योंकि पिताजी को हमेशा भाभी ही सही लगती थी और वो इसी बात पर माँ से झगड़ा करते रहते थे। दीदी को भी डांट कर उन्होंने उनके ससुराल भेज दिया था। पिताजी ने दीदी को बहुत समझाया कि अपनी माँ के कहने में आकर कभी भी अपना घर मत बिगाड़ना, क्योंकि दीदी हर बार माँ के कहने पर ही जीजा जी से लड़ाई झगड़ा करती थी। उनका कहना था कि अपने पति को पल्लू से बांध कर रखो, जबकि भाभी पर वो खुद अत्याचार करती थी। भैया भाभी को खुलकर आपस में वो बातें भी नहीं करने देती थी। कुछ दिनों बाद भाभी अपने घर आ गई। माँ का बिहेवियर धीरे धीरे भाभी के साथ ठीक हो गया, क्योंकि पिताजी माँ पर बहुत ज़्यादा सख्ती करने लगे थे। वो माँ को डांट कर रखते थे। पहले भी वो माँ को बहुत डांटते थे, लेकिन उन्हें माँ से ज़्यादा बात करना पसंद नहीं था, क्योंकि माँ कभी किसी की बात नहीं सुनती थी। लेकिन अब पिताजी ने फैसला कर लिया था कि बेटे का घर बसाना है तो अपनी पत्नी को काबू में करना होगा। माँ बिल्कुल ठीक चल रही है। भाभी और भैया की ज़िंदगी भी आपस में बहुत अच्छी चल रही है। मैं बहुत खुश हूँ अपनी सुखी परिवार को देखकर, क्योंकि अब हमारे घर में लड़ाई झगड़ा भी बहुत कम हो गया है। उधर दीदी अपने ससुराल में बहुत खुश है, क्योंकि पिताजी ने माँ से मोबाइल छीन लिया है और कहा है कि जब बेटी घर आया करेगी तभी उससे बात किया करो। फ़ोन पर गलत बातें करके अपनी बेटी को ससुराल वालों के खिलाफ भड़काया मत करो। दोस्तों, मेरा तो सभी से कहना यही है कि अपनी बेटियों को हमेशा ससुराल में बसने की और ससुराल वालों को समझने की एडवाइस दिया करें और कभी मेरी माँ के जैसे ना बने। अगर ऐसा ही है तो फिर अपनी बहू को भी वही सब करने दीजिए जो आपकी बेटी आपके ससुराल वालों के साथ कर रही है और इसीलिए सब मिलजुल कर खुश रहिए और आपस में प्यार मोहब्बत बनाए रखिए, ताकि हमारी नफ़रत की वजह से कभी कोई चोरी चुपके गलत कदम ना उठाए। तो दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट करिए। मेरी कहानियों को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़िए और लाइक करके उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you.